Hello everyone, welcome to commerce lectures. आज हम पढ़ेंगे class twelve business studies का topic management as an art. So management art है या नहीं, ये टॉपिक हमें आज क्लियर करने वाला है। सो, सबसे पहले आर्ट क्या चीज़ होती है? आर्ट यानी हिंदी में अगर मैं बताऊँ तो कला, जैसे किसी भी चीज़ की, जैसे कि आपको सिंगिंग अगर आपको नॉलेज है या फिर डांसिंग या कुकिंग, किसी भी चीज़ की आर्ट आपके पास है तो this is art. तो किसी भी चीज़ की नॉलेज होना, ठीक है, जिसे हम अपने स्किल्स यूज़ कर कर, अपनी क्रिएटिविटी यूज़ कर कर, उसे प्रैक्टिस कर कर उसमें परफेक्शन ला सकते हैं, वो होती है आर्ट। फॉर एग्जांपल, आपको कुकिंग नहीं आती है, अगर आप अपने स्किल्स यूज़ करेंगे, उसमें क्रिएटिविटी लगाएंगे और प्रैक्टिस करेंगे, लगातार रोज़ रोज़ खाना बनाएंगे, तो आप परफेक्शन तो आ ही जाएगा। ऐसे ही डांसिंग है, अगर डेली आप प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, तो परफेक्शन तो आ ही जाएगा। तो this is art. अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट है आपका एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। अभी अगर आपको कोई आर्ट सीखनी है, ठीक है, कोई भी, सपोज आपको कुकिंग ही सीखनी है, आप ये लगा लें, ठीक है, तो क्या होगा, systematic and organise study material available to acquire theoretical knowledge of art. Books आपको पता है, मैगजीन्स वगैरह, बुक्स वगैरह आती हैं जिसमें जो है लिखा होता है कि ऐसे ऐसे कुकिंग कर सकते हैं आप, इंस्ट्रक्शंस एक तरह से हम बोल सकते हैं लिखी होती है। तो स्टडी मटीरियल अवेलेबल होता है ना, कोई भी अगर आपको आर्ट सीखनी है उसके लिए, अगर थियोरेटिकल नॉलेज लेनी है किसी की, ठीक है, बुकिश नॉलेज लेनी है, तो ऑफकोर्स आर्ट के लिए आपके पास बुकिश नॉलेज मिल जाएगी। For example, various books on different raags are available in music. अगर म्यूजिक आपको सीखना है, बहुत सारे राग के लिए आपको बुक मिल जाएगी। अगर आपको कुकिंग सीखनी है तो कुकिंग के लिए बहुत सारी मैगजीन्स वगैरह अवेलेबल होती है मार्केट में, ठीक है। बट अगर हम यहाँ पे management की बात करें तो management में क्या है, it also has study material available to acquire knowledge of management. Management के थ्योरीज पढ़ने हैं, management के प्रिंसिपल्स पढ़ने हैं, तो क्या होगा, आपके पास स्टडी मटेरियल अवेलेबल होता है, आप आराम से आसानी से जो है management पढ़ सकते हैं। अभी जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, एक तरह से हम business studies ये पढ़ रहे हैं, ये भी management के बारे में कुछ पढ़ रहे हैं, तो हमें यहाँ बुकिश नॉलेज मिल सकती है, जैसे कि आर्ट में मिलती है, ऐसे ही management में भी मिल सकती है। So this feature of art is present in management. Management में ये फीचर अवेलेबल है, प्रेजेंट है। Second point is personalised application, ठीक है। ये पॉइंट क्या कह रहा है, सबसे पहले हम अगर आर्ट की बात करें तो only theoretical knowledge not enough. For example, आपने क्या किया, जैसे कि मैंने अब एग्जांपल दिया था कि बुक्स अवेलेबल होती हैं बहुत सारे म्यूज़िक के ऊपर, राग्स वगैरह के ऊपर, लेकिन अगर आप उन्हें पढ़ लोगे इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सब कुछ आ गया। या फिर जैसे कि आपको कुकिंग में अभी चाय तक नहीं बनानी आती है और आपने एक बुक पढ़ी, उसमें ऐसे ऐसे लिखा था ये ऐसे शाही पनीर बनता है, मटर पनीर बनता है, आपने पढ़ लिया और एकदम से आप शेफ़ बन गए, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो theoretical knowledge, bookish knowledge enough नहीं होती है। आर्टिस्ट को अपने पर्सनल स्किल्स, क्रिएटिविटी, प्रैक्टिस, ये सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है परफेक्शन लाने के लिए।
For example, all musicians learn same raags, they apply them according to personal skills. सब जितने भी म्यूजिशियंस होते हैं सब एक ही टाइप के राग सीखते हैं, वही सारे गा मप्पा जैसे सब सीख रहे हैं। बट पता है क्या होता है, जब कोई गाना गाने लगता है तो थोड़ा ना सारे सेम तरीके से गाते हैं, सब बहुत ज़बरदस्त गाते हैं, ऐसा तो नहीं होता। या फिर कुकिंग में क्या होता है, अब जैसे कि ज़रूरी थोड़ा ना जैसे खाना आपकी मम्मी बनाती है वो तो कई सालों से बना रही है, उनको इतनी प्रैक्टिस हो गई है, सेम वैसा ही आप बनाएं, आप इतना अच्छा नहीं बना पाएंगे क्योंकि शायद आपको इतनी अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। सो, क्या होता है, bookish knowledge is not enough, theoretical knowledge enough नहीं होती है आर्ट में। सेम management की बात है, all managers learn same management theories and principle. सबको पता है management में कोई भी बिजनेस कर रहा है कि अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको इंसेंटिव्स वगैरह दो तो वो मोटिवेट हो जाएंगे, लेकिन किस तरीके से, किस सिचुएशन में, कब, कितना, कैसे उनको इंसेंटिव देना है ताकि वो मोटिवेट हो जाएं, ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस के साथ आती हैं, प्रैक्टिस के साथ आती हैं। सो, क्या बोलना चाह रही हूँ मैं, एफिशिएंसी डिपेंड, मैनेजर की एफिशिएंसी किस चीज़ पर डिपेंड होती है ताकि वो एक अच्छा से काम करे, how well he use them according to the personal skills and creativity. जितने भी management के वो थियरीज अप्लाई करता है अपने बिजनेस पर, जितने भी अपने प्रिंसिपल्स अप्लाई करेगा एक मैनेजर, ठीक है, उसमें अपनी पर्सनल स्किल्स भी लगाएगा, अपना खुद का दिमाग भी लगाएगा लगाएगा। ये नहीं कि उसने बोला है कि कैश रिवॉर्ड, जैसे कि management में कहीं पे भी सपोज लिखा है कि कैश रिवॉर्ड दो तो एम्प्लॉयज़ मोटिवेट हो जाएगा और वो ज़्यादा काम करेगा। आप कैश पे कैश लुटाए जा रहे हैं और कोई मोटिवेट तो हो नहीं रहा, सिर्फ पैसे वैसे आपसे लूट रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं, अपने पर्सनल स्किल्स, अपनी क्रिएटिविटी, ये सब चीज़ें भी यूज़ करनी ही है, अपना एक्सपीरियंस यूज़ करना है, तभी जाके एफिशिएंसी आएगी, ऐसे नहीं बिजनेस चलते, है ना। तो ये सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है कि पर्सनली हम अप्लाई इसको कर सकते हैं अपनी मर्जी से, अपनी पर्सनल स्किल्स हम यूज़ करेंगे, क्रिएटिविटी यूज़ करेंगे, तभी जाके कुछ होगा, वरना नहीं। सो, ये फीचर जो है आर्ट में भी प्रेजेंट है और management में भी प्रेजेंट है। ऐसे ही फर्स्ट फीचर था दोनों में प्रेजेंट था, सेकंड में भी दोनों में प्रेजेंट है। थर्ड हमारा है point based on practice and creativity. Practice और क्रिएटिविटी पे दोनों चीज़ें बेस्ड होती है। कैसे? अगर एक आर्टिस्ट की बात करें, he require regular practice to become perfect. अभी जैसे कि आप हैं, आप कोई प्रैक्टिस नहीं करते होंगे शायद कि आप सिंगिंग करें या डांसिंग करेंगे रोज़ रोज़, तो एकदम से आप परफेक्ट तो ना बन जाएंगे डांस करने लगेंगे तो। आपको रेगुलर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी तो आपको स्टेप्स लर्न होंगे डांस करने के, है ना। Must add his creativity to theoretical knowledge has learn. For example, आपने बुकिश नॉलेज ले लिया कि म्यूज़िक में ऐसे ऐसे ये ताल वगैरह, सुर ताल जो भी होते हैं, मेरे को खैर इतना नॉलेज है नहीं, आपने ये सब पढ़ लिया, बट आपने उसमें कोई क्रिएटिविटी नहीं लगा रहे हैं अपनी, ना कोई कुछ प्रैक्टिस कर रहे हैं, सिर्फ जो बुकिश नॉलेज आपने पढ़ा था कि हाँ नमक इतना डलता है, चीनी इतनी डलती है, जो भी आप खाना बना रहे हैं उसमें वो सब पढ़ लिया, this is not enough. तो आपको प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी ज़रूरी है।
अगर हम मैनेजर की बात करें, they also improve their manager skills and efficiency with experience. Same इसी में जैसे कि प्रैक्टिस ज़रूरी है आर्ट में, डांसिंग हो चाहे सिंगिंग हो, क्रिएटिविटी अपनी लगानी ज़रूरी है, ऐसे ही मैनेजर के केस में है, उसे अपनी मैनेजरियल स्किल्स इम्प्रूव करनी है, उसमें एफिशिएंसी लाने के लिए एक एक्सपीरियंस चाहिए। फॉर एग्जांपल, एक नया नया बिल्कुल एम बी ए करा हुआ फ्रेश इंसान है और एक बहुत एक्सपीरियंस्ड मैनेजर है, तो ज़्यादा बेटर कौन परफॉर्म करेगा? तो जिसके पास एक्सपीरियंस है, क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की होगी अपने टाइम पर, कभी अपनी बहुत सारी क्रिएटिविटी लगाई होगी, अलग अलग सिचुएशंस उसने फेस करी होगी, जैसे कि एक आर्टिस्ट होता है, ठीक है, ऐसे ही एक मैनेजर होता है। सो ये फीचर दोनों में प्रेजेंट है, क्योंकि दोनों में प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है और दोनों में क्रिएटिविटी की ज़रूरत होती है। So on comparing our features we find that we can call management as an art. अगर हम ये तीनों फीचर्स को देखें तो हम ये कह सकते हैं कि management एक आर्ट है। इसी के साथ आपका ये टॉपिक ख़त्म हो गया। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe.